Hello everyone, welcome back to my channel. I hope आप स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। आज हम बहुत tasty recipe लेके आए हैं, तो चलिए इसे बना लेते हैं।
आज हम बथुए की कढ़ी और जीरा rice बना रहे हैं। बहुत tasty होता है, बहुत हेल्दी होता है और एक स्पून ऑयल में बन के तैयार हो जाता है। इसे ज़रूर बना के देखें। recipe अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो ये देखिए, हमने 300 ग्राम बथुआ ले लिया है और इसकी डंडियाँ तोड़ के अलग कर लिया है और बथुए के पत्ते को अलग कर लिया है। और इसे हमने अच्छे से तीन पानी से धो लिया है क्योंकि इसमें मिट्टी बहुत होती है, इसलिए इसे आप अच्छे से धोएं। और एक कप हमने खट्टी दही लिया है और हाफ कप बेसन लिया है। और यही इसका रेशियो है, जिस कप से आप दही लिए हैं उसी कप से पानी डालेंगे। तो इसी कप से हमने नापा है और इसी कप से हम आगे पानी भी डालेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम बथुए के पत्तों को काट लेते हैं, कढ़ी बनाते हैं, फिर हम जीरा rice बनाएंगे। तो इस तरह से देखिए इसे छोटा छोटा चॉप कर लेंगे। तो इस तरह से हमारा बथुआ कट के तैयार हो गया है। फाइन सा चॉप करना है हमको इसे और अब इसे हम पका लेते हैं। तो एक कढ़ाई चढ़ाएंगे गैस पर और इसके लिए तीन स्पून हम इसमें ऑयल डालेंगे। ये हमने मस्टर्ड ऑयल डाला है। अब ये ऑयल गर्म हो गया, इसमें हाफ़ टी स्पून हमने मेथी दाना डाला है, हाफ़ टी स्पून जीरा डाला है और दो पिंच हींग डाला है और एक हरी मिर्च काट के डाला है हमने। और अब इसमें हम हाफ़ टी स्पून हल्दी डालेंगे और पाँच सात कड़ी पत्ते डालेंगे, जिससे कढ़ी का टेस्ट बढ़ जाएगा। तो ये देखिए कड़ी पत्ते हमने डाल दिए और अब इसमें हम डालेंगे बथुए को चॉप करके रखा है उसे। तो इस तरह से हमको इसे पाँच से सात मिनट तक स्लो टू मीडियम फ्लेम पे पका लेना है। जब बथुआ अच्छे से पक जाएगा तभी हम इसमें कढ़ी घोल के डालेंगे, नहीं तो बथुआ नहीं पकेगा, खट्टा हो जाएगा और नहीं पकेगा। दही डालने के बाद बथुआ नहीं पकता है, इसलिए इसे हमको पहले ही पका लेना है। तो इस तरह से देखिए हाफ टी स्पून हमने इसमें नमक डाल दिया है। बाकी का नमक हम जब कढ़ी घोलेंगे तब डालेंगे। तो अभी हम बथुआ पकने के लिए नमक डाल के ढक के तीन मिनट के लिए रख दिए हैं स्लो फ्लेम पे। और अब हम कढ़ी के लिए घोल तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए हमने खट्टी दही लिया है एक कप। अगर आपके पास खट्टी दही नहीं हो तो आप दो कप दही ले लें। तो इस तरह से हमने इसमें थोड़ा सा धो के पानी डाल दिया हाफ कप इसमें। और अब इसमें हम डालेंगे बेसन। तो ये देखिए हाफ कप हमने बेसन डाल दिया है। और अब इसमें हम डालेंगे हाफ टी स्पून हल्दी और हाफ स्पून हमने डाल दिया है लाल मिर्च पाउडर, तीखा वाला, जिससे चटपटा बने। और अब इसे हम अच्छे से मिक्सी में फेंट लेते हैं। तो ये देखिए अच्छे से ये पक चुका है बथुआ। अब अब इसमें हम कढ़ी घोल के डाल देंगे। तो अब हम कढ़ी को तैयार कर लेते हैं, घोल को कढ़ी के। तो ये देखिए ये अच्छे से मिक्सी में फिट गया है। अब इसमें हम पानी मिला देते हैं। तो ये देखिए एक कप हमने दही लिया था और तीन कप हमने इसमें पानी डाल दिया। और अब इसको हम इसमें मिला देंगे बथुए में। उसके बाद हम देखेंगे हमें कितना पानी और इसमें लगेगा। तो ये देखिए अभी एक कप पानी डाल के हम जार को धो लेते हैं।
तो इस तरह से देखिए ये चार कप हो गया और एक कप अभी पानी हम इसमें और डालेंगे, क्योंकि बथुए की कढ़ी को हमको कम से कम आधे घंटे पकाना होता है। तो इसमें हमने पाँच से छः कप पानी डाल दिया है। थोड़ा हमने धोया था, जिसमें दही था उसमें डाल के, और पाँच कप हमने इसमें डाल दिया। तो कुल हमने इसमें छः कप पानी डाल दिया है। अब हाफ़ स्पून हमने इसमें डाला है धनिया पाउडर और हाफ़ स्पून हमने इसमें गरम मसाला। ये दोनों ही डालें, इससे कढ़ी बहुत tasty बनता है। और अब कढ़ी को हमें कंटिन्यू चलाते हुए उबालना है। जब तक बॉयल नहीं आएगा, जब तक आप इसे इस तरह से चलाते रहिए, नहीं तो आपका कढ़ी फट जाएगा और अच्छा नहीं बनेगा। तो इस तरह से देखिए अब बॉयल होने लगा है और हल्का हल्का सा देखिए इसमें उबाल भी आने लगा है। तो इस तरह से आप इसको चलाते चलाते ही बॉयल करें। जब बॉयल आने लगेगा तब चलाना बंद करें और इसे ढक्कन से ढक के मीडियम फ्लेम पे कम से कम 20 से 25 मिनट पकाएँ। मीडियम टू स्लो फ्लेम पे ही कढ़ी पकाएँ, तभी कढ़ी अच्छी बनेगी। तो इस तरह से हमने ढक्कन ढक दिया है और ये हमारा कढ़ी पकने लगा है। तो अब rice के लिए एक कप rice भिगा के रख दिए हैं, जो हम डेली खाते हैं वही चावल हमने लिया है और इसे पंद्रह मिनट के लिए भिगा के रख देना है। धो के साफ़ करके पंद्रह मिनट के लिए भिगा देना है। और कढ़ी भी हमारी काफ़ी हद तक पक गई है, अभी हमें इसे थोड़ी देर और पकाना है। हमने बथुआ में नमक डाला था, कढ़ी में अभी नमक नहीं डाला है, तो अभी हमको इसमें नमक भी डालना है। जब तक ये पक रहा है कढ़ी, जब तक हम इधर चावल पका लेते हैं। कुकर हमने गैस पर चढ़ा दिया है और इसमें एक स्पून हम घी डालेंगे। ये देसी घी में हम छौंक रहे हैं। और अब इसमें हम डालेंगे एक टीस्पून जीरा। जीरा जब अच्छे से पक जाएगा तब हम इसमें डालेंगे चावल। चावल का पानी नहीं डालना है, चावल को हमें बचा बचा के डालना है ताकि भुनने में आसानी हो। पानी डल जाने से अच्छे से नहीं भुनेगा। तो इस तरह से हम दो दो मिनट तक इसे हम भुनेंगे और उसके बाद इसमें हमने नमक डाल दिया हाफ़ टी स्पून। नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डालें। तो चावल हमारा भुन गया है, अब हम उसमें पानी डाल देते हैं। तो एक कप हमने चावल लिया है तो डेढ़ कप हम इसमें पानी डालेंगे, यही इसका रेशो है। अगर आपके पास कप नहीं हो तो आप कोई भी कटोरी मेज़र के लिए ले सकते हैं। जिस कटोरी से चावल लेंगे उसी कटोरी से आप पानी डालें। तो एक कप हमने चावल में डेढ़ कप पानी डाला है। इससे बहुत ही अच्छा चावल पकेगा, बिल्कुल गीला नहीं होगा। एक बार इस तरह से बना के ज़रूर देखें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएँ कि आपका चावल कैसा बना। एक विसिल आने तक हम इसे पकाएँगे। जब तक उधर चावल पक रहा है हम कढ़ी देख लेते हैं और अभी हमें कढ़ी में नमक डालना है। कढ़ी हमारी पक गई है काफ़ी हद तक। नमक डाल के हम दो मिनट तक और पका लेंगे। तो इसमें हम हाफ़ स्पून नमक और डाल देंगे क्योंकि हमने बथुआ में नमक डाला हुआ है, इसलिए हमको इसमें कम नमक डालना है। बैलेंस करके डालना है ताकि नमक ज़्यादा ना हो। और अब इसे हम ढक के दो मिनट तक और पका लेंगे, उसके बाद हम तड़का लगाएँगे कढ़ी में। तो इधर हमारा चावल भी पक रहा है, एक विसिल आ गया है चावल में और आप गैस बंद कर देंगे और इसे ठंडा करेंगे। जब तक चावल ठंडा होगा, जब तक हम तड़का लगा लेते हैं कढ़ी में। कढ़ी को पहले हम निकाल लेते हैं सर्विंग बोल में, उसके बाद हम इसमें तड़का लगाएँगे। तो देखिए इसी कंसिस्टेंसी की कढ़ी बन के तैयार होती है, बहुत ही अच्छी और बहुत ही हेल्दी। बथुए की कढ़ी ज़रूर बनाएँ। तो ये देखिए हमने तड़का पैन में एक स्पून घी ले लिया, देसी घी, और गैस में गरम कर लिया है। अब गैस बंद कर दिए हैं। इसमें हमने हाफ़ टी स्पून जीरा डाला, हाफ़ टी स्पून राई डाला और अब इसमें हम पाँच सात कड़ी पत्ते डालेंगे और इसमें डालेंगे मिर्च पाउडर और हींग। एक हमने खड़ी मिर्च डाल दिया और हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च डालेंगे कश्मीरी वाला, जिससे कलर बहुत अच्छा आता है, तीखा नहीं होता है, और हींग। और अब गैस जला लेंगे और इसे पका लेंगे। तो ये देखिए हमारा तड़का पक के तैयार हो गया है और अब इसे हम कढ़ी में डाल देंगे। ये कढ़ी बहुत tasty लगता है फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर बनाइए। बहुत ही कम ऑयल में बनता है, बहुत tasty बनता है। तो इस तरह से हमारी कढ़ी बन के तैयार हो गया है और अब हम चावल को देख लेते हैं। चावल भी हमारा बन गया है, कुकर ठंडा हो गया है और अब इसे हम चावल को भी निकाल के दिखाते हैं। तो ये देखिए कितना बढ़िया चावल पका है, बिल्कुल गीला नहीं है, बहुत ही अच्छा चावल पका है। ये देखिए कितना ही बढ़िया बना है। इस तरह से आप बनाएंगे तो आपका चावल कभी गीला नहीं होगा, बिल्कुल खिला खिला पकेगा। तो अब इसे सर्व कर लेते हैं। जीरा rice और बथुए का रायता, दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है। गर्मा गर्म जीरा rice के साथ आप बथुए की कढ़ी एंजॉय करिए। recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और हमारे वीडियोस को अधिक से अधिक मात्रा में शेयर करें। साइड में बेल आइकन होता है, उसे ज़रूर प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो अपलोड करें आप तक पहुंचता रहे। तो धनिया की पत्ती से गार्निश करके हम इसे सर्व कर लेते हैं। कमेंट बॉक्स में अपने अनुभव ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you friends.